Namskar dosto, आज हम बात करने वाले हैं haryana police constable भर्ती के बारे में। हरियाणा पुलिस में जो कांस्टेबल के पद पे नई बहाली यहाँ पे निकल के आ चुकी है, इसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले वीडियो बनाकर जानकारी दे रखा है कि ये बहाली किस तरीके से होने वाला है। तो अभी जो है इसका ऑनलाइन आवेदन आप लोग का शुरू कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से जो है आपको Online Apply करना है। पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोग को यहाँ पे जानकारी देने वाला हूं। अगर आप haryana police constable vacancy में आवेदन करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं कि haryana police constable बहाली में जो है किस तरीके से आप लोग यहाँ पे जो वैकेंसी निकाला गया है और क्या योग्यता होने वाला है, कौन-कौन से लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, कितना पोस्ट आप लोग का रखा गया है और कहाँ से आप लोग को जो है अप्लाई का लिंक मिलेगा। तो सबसे पहले हम आप लोग को ये बताते हैं, उसके बाद आगे हम आप लोग को यहाँ पे जानकारी देंगे कि आप लोग को किस तरीके से फॉर्म फिल करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों आप लोग को जो है इस बहाली में आवेदन करने के लिए आपको जो है इस वेबसाइट पर आना होगा। इसका जो लिंक है वो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में या फिर कॉमेंट में मिल जाएगा, या फिर सीधे आप अपने गूगल में लिखिएगा वाई टी डी सी। आप यहाँ पे जो वाई टी डी सी देख रहे हैं ये आप लोग अपने गूगल में लिखिएगा, सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पर चले आना है। फिर आप लोग को नीचे आना है, यहाँ पे जो लेटेस्ट अपडेट सरकारी योजना लेटेस्ट जॉब का ऑप्शन मिलता है। लेटेस्ट अपडेट या फिर लेटेस्ट जॉब में नीचे आप लोग को चेक करना है। यहाँ पे देखिए haryana police constable recruitment यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, इस पे आपको जो क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का जो पोस्ट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। इस पोस्ट का जो डायरेक्ट लिंक है वो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में या फिर कॉमेंट में मिल जाएगा, तो वहां से डायरेक्टली क्लिक करके आप जो है इस पोस्ट पे आ सकते हैं। फिर आप लोग को नीचे करना है, यहाँ पे मैंने आप लोग को पूरा जानकारी दे रखा है। आप लोग का आवेदन 20 तारीख से यहाँ पे शुरू किया गया है और 21 तारीख तक आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे चलने वाला है। एप्लीकेशन फी की बात करें तो बिल्कुल जीरो रुपये आप लोग का एप्लीकेशन फी रहने वाला है। और टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे 6000 जो पद है वो आप लोग यहाँ पे रखा गया है। 5000 आप लोग का जो है मेल के लिए यानी कि पुरुष के लिए रहने वाला है और 1000 जो है आप लोग का फीमेल के लिए यहाँ पे रहने वाला है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आप इंटर पास है तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, यानी कि टेन प्लस टू अगर आप पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और आप लोग का मैट्रिक में जो है Hindi और Sanskrit एज ए सब्जेक्ट यहाँ पे होना चाहिए, तब आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। पीटी की बात करें तो अगर आप यहाँ पे जो मेल हैं यानी कि पुरुष हैं तो 2.5 किलोमीटर आप लोग को दौड़ना होगा, जो कि 12 मिनट का आप लोग को यहाँ पे समय दिया गया है। महिलाओं के लिए 1 किलोमीटर 6 मिनट का आप लोग का समय दिया गया है। एक्स सर्विस मैन है तो 1 किलोमीटर 5 मिनट का आप लोग का समय यहाँ पे दिया गया है। नीचे कीजिएगा तो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट के बारे में जानकारी दिया गया है। सबसे नीचे आप लोग को आना है, इंपॉर्टेंट लिंक्स का ऑप्शन मिलेगा, फॉर Online Apply का लिंक है, क्लिक पे आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग का वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग को न्यू कंटेंट का ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको जो क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से वेबसाइट ओपन होगा। यहाँ पे आप लोग को जो टिक करना है, प्रोसीड पे आपको जो क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग को जो है अपना सीईटी रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर जो है अपना जो रजिस्ट्रेशन का स्टेटस है उसको यहाँ पे चेक करना है। अब आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप लोग को कुछ यहाँ पे जानकारी देना चाहता हूँ। अब वीडियो में आगे बात करें उससे पहले अगर आप जो है haryana police constable vacancy के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो मैं आप लोग को जो है एक बेस्ट बुक सजेस्ट करने वाला हूँ।
haryana police constable 2024 के लिए चक्षु प्रकाशन की तरफ से आप लोग का बेस्ट बुक यहाँ पे लॉन्च कर दिया गया है। ये फुल आप लोग का जो स्टडी गाइड है वो आप लोग यहाँ पे लॉन्च कर दिया गया है। जो भी आप लोग का नया पैटर्न है, जो भी नया आप लोग का सिलेबस है, उसके आधार पे जो है इस बुक को यहाँ पे बनाया गया है। जैसे कि आप लोग का जो भी सिलेबस है, सामान्य अध्ययन हो गया, सामान्य विज्ञान हो गया, समसामयिक हो गया, तार्किक शक्ति हो गया, सारा जो आप लोग का टॉपिक है सारा टॉपिक आप लोग यहाँ पे कवर किया गया है। साथ में इस बुक में जो है तीन आप लोग का सॉल्व पेपर भी देखने को मिल जाता है और ये हंड्रेड परसेंट आप लोग का नया सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाया गया है। और पच्चीस सौ से ज्यादा जो बहुविकल्पीय प्रश्न यानी कि जो आप लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है वो आप लोग वहां पे देखने को मिल जाएगा और पच्चीस आप लोग का जो प्रैक्टिस सेट है वो भी आप लोग वहां पे देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप जो है haryana police constable vacancy की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए बेस्ट बुक होने वाला है। बस आप लोग को याद ये रखना है कि ये जो बुक आप लोग का लॉन्च किया गया है ये चक्षु प्रकाशन की तरफ से यहाँ पे लॉन्च किया गया है और इस बुक को खरीदने का जो लिंक है वो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे मिल जाएगा। तो वहां से आप जो है इस बुक को परचेज कर सकते हैं या फिर आपके आसपास में जो भी ऑफलाइन स्टोर है वहां पे भी आप लोग का जो बुक है वहां पे उपलब्ध है, वहां से जाकर भी आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। और इस बुक के साथ आप अपनी जो तैयारी है उसको बहुत ही मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार अठारह वाला जो आप लोग यहाँ पे पेपर्स है वो सारा क्वेश्चन भी आप लोग यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छी बुक है, आप जरूर जो है इस बुक को एक बार ट्राई कीजिए। चलिए अब आगे हम बात करते हैं कि किस तरीके से आप लोग को जो फॉर्म है उसको यहाँ पे फिल करना है। तो अब आपको यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले सीईटी रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालना है और यहाँ पे चेक रजिस्ट्रेशन डिटेल का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। अब सीईटी एग्जाम अगर आप लोगों ने दिया है तभी आप लोग यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखना है। जैसे आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर आगे चेक रजिस्ट्रेशन डिटेल पे क्लिक कीजिएगा, आप लोग का जो ईमेल आईडी और आप लोग का जो मोबाइल नंबर है वहाँ पे शो कर देगा। आप लोग को सेंड ओटीपी का ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको जो क्लिक करना है। आपके मोबाइल पे जो है एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर जो है आप लोग को नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आप लोग का जो है कुछ इस तरीके से ओटीपी डालने के लिए आ जाएगा और नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोग का आ जाएगा। यहाँ पे कुछ आप लोग का डिटेल रहेगा और यहाँ पे proceed to complete your application form का ऑप्शन है, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट स्टेप आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग का जो रजिस्ट्रेशन है वहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और अब आप लोग को जो लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा। तो आप लोग को जो है एक यूजर आईडी मिला होगा और एक जो पासवर्ड है वो आप लोग को वहाँ पे मिल जाएगा। वो यूजर आईडी और पासवर्ड डालकर जो है लॉगिन पे आप क्लिक कीजिएगा तो आप लोग का जो अकाउंट है वहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। और जो अभी पासवर्ड आप लोग का आया हुआ है उस पासवर्ड को यहाँ पे डालकर जो है एक नया पासवर्ड अपना यहाँ पे क्रिएट करना है। सबसे पहले जो पासवर्ड आया है वो पासवर्ड यहाँ पे डालना है, फिर नया पासवर्ड आप लोग को बनाना है, यहाँ पे कंफर्म करना है, फिर आप लोग को चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना है। आप लोग का जो पासवर्ड है वहाँ पे चेंज हो जाएगा और दोबारा आप लोग वहाँ पे लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा तो दोबारा आप लोग वहाँ पे लॉगिन करना है। जो नया पासवर्ड आप लोगों ने बनाया है उस पासवर्ड से आप लोग वहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे जो है आप लोग का पूरा डिटेल रहेगा, फोटो रहेगा और सारा जानकारी यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे साइड में आप लोग को रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आप लोग का जो है एप्लीकेशन फॉर्म का एक ऑप्शन आ जाएगा, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। जैसे आप उस पर जो क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे पूरा आप लोग का स्टेप दिया गया है, इन नौ स्टेप को आप लोग यहाँ पे कंप्लीट करना होगा और अपना जो फॉर्म है उसको आप लोग यहाँ पे फिल करना है।
सबसे पहला जो आप लोग का स्टेप है, इसमें आप लोग का पर्सनल डिटेल, जैसे कि आप लोग का नाम हो गया, आप लोग का फादर्स नेम हो गया, ये सारा जो पर्सनल डिटेल है वो डिटेल डालना होगा। फिर रजिस्ट्रेशन डिटेल ऑटोमेटिक आ जाएगा, इसको आप लोग वहाँ पे चेक करना है और कुछ डिटेल आप लोग वहाँ पे भरना होगा तो उसको फिल करके आप लोग को कंप्लीट करना है। फिर मेलिंग एड्रेस यानी कि फुल एड्रेस आप लोग वहाँ पे लिखना है। फिर क्वालिफिकेशन डिटेल डालना है, एक्सपीरियंस डिटेल डालना है, फिर सोशल इकोनॉमिक डिटेल आप लोग को डालना है, जैसे कि आप ई डब्ल्यू एस से हैं, आप लोग यहाँ पे एस सी एस टी से हैं, जो भी हैं आप यहाँ पे डालिएगा। फिर यहाँ पे अपलोड फोटो और सिग्नेचर यहाँ पे कीजिएगा और जो भी डॉक्यूमेंट है वो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे अपलोड कीजिएगा, जैसे कि टेंथ ट्वेल्थ का जो मार्कशीट है वो सब आप लोग यहाँ पे अपलोड करना होगा। फिर कंफर्म करना है, उसके बाद आप लोग को जो है प्रोसीड पे क्लिक करना है, आप लोग का जो फॉर्म है वहाँ पे फिल हो जाएगा। तो ये जो है पूरा प्रक्रिया आप लोग यहाँ पे रहने वाला है फॉर्म फिल करने का। अब इससे आगे मेरे पास जो है किसी का डिटेल उपलब्ध नहीं है, इसलिए मैं आप लोग वहाँ पे नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन इसी तरीके से आप जो फॉर्म है उसको वहाँ पे फिल कर पाइएगा। मैंने आप लोग को स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे जानकारी दे दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।